सो हेलो एवरीवन, मैं मोनिका हूँ फ्रॉम IELTS 9 से और यहाँ पे मैं हिंदी में समझाने वाली हूँ कि, कि IELTS writing task 1 bar chart को कैसे किया जाता है। और ये क्वेश्चन जो है 27 january 2024 को IELTS Exam जो INDIA में हुआ था उसका ये Writing Task 1 क्वेश्चन है जो कि bar graph था। और ये क्वेश्चन मैं बता सकती हूँ कि ये रिपीट हुआ है, ये अक्टूबर में भी आया था, बस यहाँ ईयर्स के नाम चेंज थे और यही चार कंट्री थे और कंट्री के नाम भी शायद चेंज थे, लेकिन university वही UK थी। क्वेश्चन क्या था तो वो मैं दिखाती हूँ। जब हमें अब Writing Task 1 में bar graph मिलता है तो उसको कैसे सॉल्व करना है, कैसे उसकी इंट्रोडक्शन लिखना है, कैसे हमने एनालाइज करना है, पूरा वोकेबलरी सहित पूरा एसे मैं आपको बताऊंगी कैसे लिखना है। तो ये, ये क्वेश्चन स्टेटमेंट है। The graph below shows the number of applicants from 4 different countries in a UK university between 2004 and 2008। अब मुझे ये gra-, bar graph मिला है तो मैं अब इसको एनालाइज करूँगी। सबसे पहले जैसे यहाँ मैंने देखे 5 साल हैं और ये 4 अलग-अलग कैटेगरीज हैं और ये यहाँ पे थाउजेंड्स में दिया है फ्रॉम 0 टू 35 और यहाँ ये अब ये ग्रीन वाला है यूरोपियन नेशन। अब मैं यूरोपियन नेशन जो यहाँ पे जब ईयर स्टार्ट हुआ तो ये नंबर 1 पोजीशन पे था और जब ये फिनिश हुआ तो ये नीचे आ गया। तो मतलब ये देखो अलग साफ दिख रहा है इसका ग्राफ, देखो डाउनवर्ड ट्रेंड है। और ये पर्पल वाला मुझे दिख रहा है यहाँ, यहाँ से कितना ऊपर चला गया है, तो ये अपवर्ड ट्रेंड में चला गया, ठीक है। और ये ब्लू वाला जो है ये मिडल ईस्ट वाला कैटेगरी है, ये विद लिटिल फ्लक्चुएशन देखो ऊपर जा रहा था first 3 years it was following upward direction and then little fluctuation आया और फिर ये ऊपर गया, ठीक है। तो ये हमने ये एनालाइजिंग करना है कि कौन सा ग्राफ ऊपर जा रहा है कौन सा नीचे जा रहा है। और सबसे लीस्ट में लगा लो कि ये अफ्रीका जो ग्रे वाला, ये, ये पहले 3 साल तो ये स्टेबल था, अनचेंज था, उसके बाद ये फिर थोड़ा-थोड़ा ग्रोथ हुआ, ठीक है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है देखना। अब हमने मैक्सिमम देखा, हमने मिनिमम देखा, हमने स्टेबल देख लिया कि ये पहले 3 साल ये अफ्रीका वाला स्टेबल था। अब क्या करना है, अब हमने ये थोड़ा राइटिंग डिटेल जब हम लिखेंगे, बॉडी पैराग्राफ 1 डिटेल, 2 डिटेल, 3 डिटेल या जितने भी डिटेल पैराग्राफ लिखने हैं, तो उसके लिए हम ये अपना फिगर्स थोड़ा पहले से ही देख लें। जैसे ये एग्जैक्ट है 10,000, ये 15 है, ये 5,000 और 0 के बीच में तो 2,500 के करीब होगा। तो हम एग्जैक्ट जब नहीं होता है तो अप्रॉक्सीमेटली चीज़ें लिखनी होती हैं। तो ये 12,000, साढ़े बारह हज़ार पे है, ऐसे हमने ये अपना होमवर्क किया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया टेबल को हमने एनालाइज कैसे किया और अपवर्ड कौन सा है, डाउनवर्ड कौन सा है, या मैक्सिमम कौन सा है, मिनिमम कौन सा है, ये हमें देखने हैं। अब इसके लिए जो वोकेबलरी है जो मैं, अ, हमेशा यूज़ करती हूँ कि रिपीटेशन नहीं करना है किसी भी वर्ड को, कोशिश करो अपना जो पहले नोट्स बनाओ एंड फिर उस अपना लिख लो, लिखने के बाद फिर वो जो वर्ड्स हमने रिपीट किए हैं उनको वहाँ से देख के नोट से फिर चेंज करो। इससे आपको हैबिट हो जाएगी, आपको वर्ड्स भी लर्न होंगे। मैं आपको वोकेबलरी दिखाती हूँ। अब आप मेरी ये वोकेबलरी देखो, ठीक है, मैं हमेशा यहीं से ही यूज़ करती हूँ, मेरी ये डिक्शनरी है समझ लो। तो आपको भी ऐसे डिक्शनरी अपनी बनानी है। राइटिंग देखो, कुछ पाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, अच्छे बैंड्स तभी आएंगे। अगर Writing Task 1 में आप अच्छी वोकेबलरी यूज़ करते हो तो आपके तो सात बैंड्स आ सकते हैं, मैं बता रही हूँ। राइटिंग में ऐसे में थोड़ा बहुत गड़बड़ हो भी जाती है पॉइंट्स में, तो यहाँ पे गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, जिससे आपका बैलेंस हो जाएगा। देखो हम आ, उनकी फिगर्स लिखने के लिए फिगर्स, अगर परसेंटेज है तो प्रपोर्शन, परसेंटाइल, ये सब लिखो। Figures for the European student accounted to, ठीक है, the number, the number for the European student amounted to. देखो हमें पास्ट में लिखना है ये, तो हमें ये इसको कन्वर्ट करना है सेकेंड वर्ब में, तो ऐसे करके लिखना है। और अगर कोई बहुत तेज़ी से ग्राफ ऊपर जा रहा है, नंबर फिगर्स ऊपर जा रही हैं, तो sharply, suddenly, rapidly, dramatically, significantly, steadily, considerably, तो एक ही कोई फिगर थोड़ी ना जाएगी, बहुत सारी फिगर्स ऊपर जाएंगी, तो हम अलग अलग वर्ड यूज़ करेंगे। तो ये भी लगा सकते हैं sharp, sharp increase, sudden, gradual, steep. अच्छा ये देखो फ्लक्चुएशंस इन ग्राफ, और जब हमारी फिगर्स ऊपर जाती हैं, ये नहीं है कि ये लाइन ग्राफ में ही काम आएगा, नहीं, ये टेबल में भी काम आता है, ये bar graph में भी काम आएगा। जब हमारी फिगर्स थोड़ी ऊपर जाएंगी तो कैसे ऐसे चढ़ रही हैं, मतलब तो अपवर्ड ट्रेंड हो गया। अब जब नीचे जा रही हैं तो डाउनवर्ड ट्रेंड हो गया। तो ये जैसे स्टेबल काइंड का थिंग है, ये एक ही जगह पे टिका है सारे, तो इसको प्लेट्यूड बोलते हैं, स्टेबल्ड बोलते हैं, इसको अनचेंज्ड बोलते हैं। फिर थोड़ा नीचे आया, स्लाइटली डिक्लाइंड हो गया। और डेटा अगर कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है थोड़ा थोड़ा, इसको बोलते हैं फ्लक्चुएशंस, ठीक है। और हम अब बार बार हमारा ये बढ़ रहा है, नीचे जा रहा है, तो हम बार बार ये थोड़ा ना बोलेंगे increase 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 decrease decrease. तो ये वर्ड्स आप यूज़ करो, इनको स्क्रीनशॉट लो, इनको अपना वो बनाओ, वो नोट करो इनको कॉपी में, ठीक है। अब चलते हैं इसका इंट्रोडक्शन कैसे लिखना है। अब क्वेश्चन स्टेटमेंट है, इसको पैराफ्रेज करना है। अब जहाँ पे ये फोर लिखा है ना, जैसे the graph below shows the number of applicants from four, अब ये फोर डिफरेंट कंट्रीज़ है, हम यहाँ इस फोर की जगह पे ये अलग अलग कंट्रीज़ के नाम जो इन्होंने दिए हैं वही लिख देंगे। अब ये ग्राफ है हमारा सीधा खड़ा वर्टिकल, और अगर पेपर में अगर ऐसा वाला ग्राफ भी आता है तो ये होता है हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल bar graph. तो ये वर्टिकल है तो हमने बता दिया एग्जामिनर को द वर्टिकल bar graph देखो एज इट इज़ है। अब ये वर्ब चेंज करो, डिपिक्ट्स लिख दिया मैंने। The number of learners, applicants की जगह मैंने लर्नर्स लिख दिया या स्टूडेंट्स लिख दो। Learners who apply to a UK university, देखो same to same UK university है। आप यहाँ टेरेंशियल करना चाहो, हायर एजुकेशन को टेरेंशियल एजुकेशन बोलते हैं। To a to a UK tertiary institute और यूनिवर्सिटी भी लिख सकते हो। फ्रॉम द European नेशंस, देखो फ्रॉम फॉर की जगह पे मैंने सभी नेशंस का नाम लिख दिया। फ्रॉम 2008 टू 2008, 2004 से 2008 के बीच में हमें ये इसने बिटवीन लिखा है, हमने फ्रॉम लिख दिया, फ्रॉम 2004 टू 2008। और ये डेटा किस चीज़ में है, ये थाउजेंड्स में है, तो the statistical data is presented in thousands. ये लाइन भी लिखनी इंपॉर्टेंट है, अगर परसेंटेज में है तो परसेंटेज आएगा यहाँ पे। अब ओवरऑल कैसे लिखना है, ओवरऑल में क्या लिखना है हमें, अपवर्ड ट्रेंड, डाउनवर्ड ट्रेंड, यानी स्टेबल और कोई मैक्सिमम और मिनिमम, ये सब लिखना होता है ओवरऑल। और ये जो लाइन है ये पिंक वाली, इसका मतलब ये रेडीमेड लाइन है, ये यूज़ करो, आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। Overall it can be seen that the maximum applicants were from European nations who followed downward trend at the end. ठीक है, यहाँ पे मैंने बताया कि ये मैक्सिमम थे जब ये शुरू हुआ था और बाद में इन्होंने downward trend use followed downward trend at the end. ठीक है, however the least participation could be witness, ये लीस्ट वाले ये हैं सबसे कम, Africa, from Africa, from African students to UK university, while the Middle East, अब बीच के ये दो कंट्री हैं, Middle East and Far East, Middle East and Far East students had shown more interest in UK higher education and constantly progressed each year. ठीक है, ये प्रोग्रेस ही तो हो रहे हैं ये दोनों, देखो ये भी ऊपर गया ये भी नीचे गया। अब इसको डिटेल पैराग्राफ कैसे लिखना है, आपको पता है 4 पैराग्राफ्स Writing Task 1 में होते हैं, बट 5 भी हो सकते हैं। एक हुआ इंट्रोडक्शन, फिर हुआ ओवरऑल, फिर बॉडी 1, बॉडी 2, बॉडी 3। लेकिन यहाँ पे हमारे पास 4 कैटेगरीज हैं, चाहे तो आप कैटेगरी वाइज लिखो और चाहे आप ईयर वाइज लिखो। मैंने यहाँ ईयर वाइज लिखा है, लेकिन मैंने बीच में फिर इन दो ईयर्स को कंबाइन कर दिया। लेकिन फर्स्ट ईयर को अलग से अच्छे से लिखो, लास्ट ईयर को भी अच्छे से एक्सप्लेन करना है। तो अभी हम फर्स्ट ईयर को कैसे एक्सप्लेन किया देखो। Analysing the data in 2004, the number of European nation nations applicants accounted to, देखो ये 30,000 पे है, accounted to 30,000, followed by the Far East. Far East में अब ज़्यादा है और मिडल ईस्ट में थोड़े कम है, तो मैंने rank wise followed by the Far East and Middle East with Fifteen thousand and ten thousand, फिर कॉमा लगा के रिस्पेक्टिवली भी लिखा। ये वर्ड लिखना है कंपल्सरी जब आप कंबाइन करते हो कुछ। वाइल अफ्रीकन स्टूडेंट्स, अब अफ्रीकन स्टूडेंट का data stood at twenty five hundred only, ठीक है। ये हुआ, हुआ हमारा फर्स्ट, अ, जो ईयर था। अब मैंने इन दोनों को कंबाइन किया, इन दोनों को जब कंबाइन किया तो मतलब इनकी जो फिगर्स हैं वो भी मैं ऐड कर दूंगी। In, in 2005 and 2006 the European candidates figures displayed same some downward, same नहीं, it is some, ये देखो थोड़ा डाउनवर्ड आया, downward figures which were 25,000 and 20,000 respectively। देखो 25 से 20 पे चला गया, 30 ऐसे था, uh, respectively. And surprisingly the Middle East and Far East had shown more motivation. अब मैंने मोटिवेशन दोबारा लिखा है क्या? नहीं, more motivation among students to study in the UK university with total 27,000 and 42,000 approximate. अब मैंने अब इनकी फिगर्स को कंबाइन किया है, ऐड कर दिया, ये वाली और 2005 और 2006 की मैंने कंबाइन कर दिया, ठीक है। तो इसको मैंने बना दिया 27,000 and 42,000 approximately and respectively, ठीक है। अ, इतना मैंने इसको, अब ये हमने देखा आपने, मैंने इन दोनों को कंबाइन कर दिया। यही होता है अरेंज करना डेटा को। अब चलते हैं लास्ट ईयर, अब मैंने इसको छोड़ दिया, अब लास्ट ईयर 2008 की बात करते हैं। इन द लास्ट ईयर, ठीक है, अ, 2008, okay, it is worth noted that the figures for European nation, देखो अभी, अब ये यहाँ पे फिगर्स जो हैं, अब ये, ये है अब लास्ट ईयर, ठीक है। तो मैं आपको ये दिखाती हूँ पूरा, ये देखो अभी लास्ट ईयर का। In the last year it is worth noted that the figures for European nation, Middle East and Far East follow, followed opposite from the initial year. मैंने लिखा ये अपोजिट, ये तीनों जो कंट्री हैं, ये यहाँ पे ऐसे था और यहाँ पे ये ऐसे है, तो अपोजिट ट्रेंड फॉलो कर रही हैं फ्रॉम द फर्स्ट ईयर, ठीक है। Now Far East students were at number 1 rank with three thirty thousand, which was 15,000 only in 2004. देखो, और ये देखो ना, यहाँ पे लिखा 30,000 और ये शुरू में 15 ही पे थे, और ये 30,000 से ये बिल्कुल ही नीचे 10,000 पे आ गया। ये, ये भी लिखेंगे विच, ये तो अभी हुआ मिडल ईस्ट का। अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। On the contrary the European applicants, अब इसके बारे में बात हो रही है, रिड्यूस फ्रॉम 30,000 टू 12,000। देखो थर्टी थाउजेंड जो फर्स्ट ईयर में था और अब ये ट्वेल्व थाउजेंड पे पहुंच गया है, ठीक है। Twelve thousand, uh, only in the year 2008. In case of applicants from Africa slightly went up during this year and reached at its peak at almost 6,000. And same like experience can be witnessed from Middle East graph, which had developed at the highest figures at 20,000 compared to less than 10,000 students in 2004. अब मैंने इसको जब लिखा है तो मैंने फर्स्ट ईयर से इसको कंपेयर कर दिया। यही होता है अपना अरेंजमेंट ऑफ डेटा। सो तो इसको आप फिर से लिख के देखना अपनी कॉपी में और ख़ुद से ट्राई करना लिखने की।